मुजफ्फरपुर में रिमझिम बारिश के बीच उमंग और उत्साह के साथ मना पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस। सिकंदरपुर स्थित पंडित नेहरू स्टेडियम में तिरहुत प्रमंडलीय आयुक्त मिहिर कुमार ने किया झंडोत्तोलन। स्वतंत्रता दिवस पर मुजफ्फरपुर शहर के प्रमुख व्यवसायी सह युवा समाजसेवी संजीव शर्मा ने बच्चों के बीच पठन पाठन सामग्री का किया वितरण। शिक्षा मंत्री का निर्देश, शिक्षक शत प्रतिशत उपस्थित होकर पढ़ाएं। सोलह अगस्त से प्रारंभिक स्कूलों को खोले जाने से पहले विजय कुमार चौधरी ने कहा, शिक्षकों की उपस्थिति से बच्चों में रुचि पैदा होगी। वैशाली में यात्रियों से भरी नाव पलटी, झुलसे व्यक्ति से मिलने पहुंचे राजद विधायक मुकेश रोशन, कहा सरकारी लापरवाही के कारण ये बड़ा हादसा हुआ। रूठे जगदानंद नहीं माने राजद की परंपरा टूटी, झंडा फहराने राजद ऑफिस नहीं पहुंचे पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह, तेजस्वी ने किया झंडोत्तोलन। बिहार में आजादी का पचहत्तरवां जश्न, सी एम नीतीश कुमार ने गांधी मैदान में फहराया तिरंगा। राज्य में कर्मचारियों का महंगाई भत्ता अट्ठाईस प्रतिशत करने का ऐलान किया। पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की बिहार में धूम। बिहार के सभी जिलों में स्वतंत्रता दिवस को लेकर जबरदस्त उत्साह। कोरोना प्रोटोकॉल को देखते हुए किया जा रहा झंडोत्तोलन। पटना के चार घाटों की ग्राउंड रिपोर्ट। घाटों पर डरा रही गंगा की तेज धार, सन्नाटा पसरा। प्रशासन ने जगह जगह बैरिकेडिंग लगाकर पुलिस बल तैनात किया। पूर्व राज्यसभा सदस्य रजनी रंजन साहू ने स्वतंत्रता संघर्ष के किस्से सुनाए, कहा तिरंगा जुलूस में गूंजा था अंग्रेजों भारत छोड़ो का नारा। मुजफ्फरपुर में जिला स्कूल से छात्रों की टोली हाथ में तिरंगा लेकर निकली थी। कल्याणी चौक पर घुड़सवार पुलिस दल से हुआ था सामना। रात में गंगा में बड़ा हादसा, पटना से वैशाली जा रही थी यात्रियों से भरी नाव हाईटेंशन तार की चपेट में आई, सत्ताईस यात्री घायल, बारह लापता। एक सौ तीन साल के हो गए हैं बाबू बटोरन सिंह। नवादा जिले के एकमात्र जीवित स्वतंत्रता सेनानी हैं। उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन में रेल की पटरियां उखाड़ी थी, जेल भी गए थे। कोरोना काल में नहीं भा रही ऑफलाइन क्लास, दसवीं के स्टूडेंट्स की क्लास में अटेंडेंस कम, पचास प्रतिशत का है नियम, बीस से आगे नहीं बढ़ रहे छात्र, मास्क और सैनिटाइजेशन की व्यवस्था भी नहीं। मुंगेर में गंगा हो रही है विकराल, रेलवे पुल तक पहुंचा बाढ़ का पानी। सुल्तानगंज से रतनपुर रेलवे ट्रैक पर आवागमन ठप, आधा दर्जन ट्रेनें कैंसिल, यात्रियों की परेशानी बढ़ी। देश के कुल्हड़ पर मधुबनी पेंटिंग, छब्बीस कुल्हड़ बताएंगे देश की साझा सांस्कृतिक ताकत। मधुबनी पेंटिंग भी इसमें एक कारीगरों के काम को बढ़ावा देने की अनूठी पहल। पटना नाव हादसे में अभी चार लोग लापता, एस डी आर एफ की टीम चला रही रेस्क्यू ऑपरेशन। घायलों में कई इलाज के बाद घर पहुंचे, कुछ एन एम सी एच में भर्ती। बक्सर के बेटे ने ऊंचा किया बिहार का कद। पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर बक्सर जिला के कृष्णकांत पांडे को राष्ट्रपति द्वारा किया गया सम्मान।
पटना में उल्टा फहरा दिया तिरंगा, मलेरिया ऑफिस में बड़ी लापरवाही, स्वास्थ्य विभाग के क्षेत्रीय अपर निदेशक ने उल्टे झंडे को दी सलामी। कोरोना से आजादी के लिए आज नहीं होगी लड़ाई, पटना में आज एक भी सेंटर पर नहीं लगेगी वैक्सीन, सौ से अधिक सेंटर के साथ twenty four into centre twenty four into seven centre भी बंद। नाव पर सवार होकर किया झंडोत्तोलन, वैशाली में अपनी परेशानियों को भूल बाढ़ पीड़ितों ने मनाया स्वतंत्रता दिवस, आर जे डी कार्यकर्ताओं ने भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। पोखर में डूबने से युवक की गई जान, छपरा में स्नान के दौरान दो युवक डूबे, एक की गई जान, श्रद्धा कर में मुंडन के बाद कर रहा था स्नान। सिवान में शान से लहराया तिरंगा, ऐतिहासिक गांधी मैदान में डी एम ने एस पी के साथ परेड का निरीक्षण कर किया झंडोत्तोलन, कोविड प्रोटोकॉल के तहत हुआ आयोजन। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सत्रह को चंपारण आए थे बापू, कस्तूरबा गांधी के साथ सिरौना की चुल्हिया ने जलाई थी शिक्षा की अलख, गरीब बच्चों को दी जाती थी शिक्षा। वैशाली में डी एम ने किया झंडोत्तोलन, हाजीपुर के अक्षयवट राय स्टेडियम में डी एम उदिता सिंह ने फहराया तिरंगा, जिले में चल रहे विकास योजनाओं पर की चर्चा। पटना के ग्रामीण इलाके में बाढ़ का कहर, करीब तीन लाख लोग प्रभावित। सुपौल में झंडा फहराने जा रही महिला बी डी ओ हुई सड़क हादसे का शिकार, खाई में गिरी कार, दो युवक भी जख्मी। हाईकोर्ट का आदेश मानती सरकार तो नहीं होता नाव हादसा, बड़ा सवाल उफनाई गंगा में किसकी अनुमति से चलाई जा रही है नाव, दो हज़ार सत्रह में बड़े नाव हादसे के बाद कोर्ट के आदेश पर अब तक अमल नहीं। चार लाख पांच हजार सरकारी कर्मचारियों को तोहफा, स्वतंत्रता दिवस पर सी एम नीतीश ने किया अट्ठाईस प्रतिशत महंगाई भत्ता देने का ऐलान, सरकार पर पड़ेगा ढाई हजार करोड़ का भार। दो घंटे में वर्दी उतरवाने वाले नेता गिरफ्तार, जे डी यू नेता संतोष भास्कर को पुलिस ने दबोचा और आई के थानेदार को फोन पर दी थी धमकियां, मारपीट के केस में दबाव बना रहा था। बिहार के छपरा में आजादी की दीवानी गंगा और सरयू नदी की तेज धारा के बीच लहराया गया तिरंगा। बिहार विधानमंडल में पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस का जश्न, बोले विजय सिन्हा, भारत युवाओं का देश है, युवाओं की बदौलत देश तरक्की की राह पर जा सकता है।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए M U Z news और ताज़ा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।